आज बनाएंगे बिना आटा, मैदा, सूजी का बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सा नाश्ता, जिसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। बहुत ही कम समय में आप इस नाश्ते को बना करके तैयार कर सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन दे सकते हैं। ये नाश्ता हेल्दी के साथ साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। अगर रोज़ रोज़ रोटी सब्जी खा करके बोर हो गए हैं तो एक बार इस हेल्दी नाश्ते को जरूर ट्राई कीजिएगा। चलिए बनाते हैं, रेसिपी पसंद आएगी तो वीडियो को छोटा सा लाइक जरूर कर दीजिएगा। इस नाश्ते को बनाएंगे हम आज मूंग दाल और चावल से, जिसके लिए मैं यहाँ आधा कप मूंग दाल और दो चम्मच चावल को अच्छे तरीके से धो करके एक घंटे के लिए भिगो करके छोड़ दी हूँ। और देखिए ये अच्छे तरीके से फूल गए हैं। अगर आपको इस नाश्ते को और जल्दी बनाना है तो हल्का गुनगुना पानी में मूंग दाल और चावल को आधे घंटे के लिए भिगो करके छोड़ दे, ये अच्छे तरीके से फूल जाते हैं। मूंग दाल और चावल को मिक्सर के जार में निकाल लेंगे। इसी के साथ इसमें ऐड कर रही हूँ चार लहसुन की कलियाँ। अगर आप लहसुन खाते हैं तो ऐड करें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसी के साथ ऐड कर देंगे एक छोटा टुकड़ा अदरक का, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। दो हरी मिर्ची ऐड कर रही हूँ, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को आप इस थोड़ा सा क्वांटिटी कम या स्किप कर सकते हैं। इसी के साथ ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा। अब थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए इन्हें अच्छे तरीके से हम पीस लेंगे। मूंग दाल और चावल को पीसते समय आप थोड़ा थोड़ा पानी का इस्तेमाल करें। मैं इसमें वन फोर्थ कप पानी ऐड करके इन्हें अच्छे तरीके से पीस ली हूँ। पीसने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर दी हूँ आधी छोटी चम्मच चिल्ली फ्लेक्स, नमक ऐड कर दी हूँ स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। इसके अलावा मैं यहाँ कुछ भी नहीं ऐड की हूँ। अब इन्हें अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेते हैं। अगर आप इस नाश्ते को सुबह में बनाना चाहते हैं तो चावल और मूंग दाल को रात में भिगो करके छोड़ दें। अब मैं ले रही हूँ तीन आलू, ये कच्चे आलू है। सबसे पहले आलू को धो करके छील करके साफ कर ले। मैं यहाँ तीन आलू इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि आलू बहुत ही छोटे हैं। अगर आप बड़े साइज का आलू इस्तेमाल कर रहे हैं तो बस एक आलू इस्तेमाल करें। आलू को महीन वाले ग्रेटर से हम अच्छे तरीके से कद्दूकस कर लेंगे। तो देखिए मैं यहाँ तीनों आलू को अच्छे तरीके से कद्दूकस कर ली हूँ। अब इन्हें हम एक बार अच्छे तरीके से फेंट लेते हैं। बैटर हमारा बन करके पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। चलिए अब हम नाश्ता बनाते हैं। नाश्ता बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। इस नाश्ते को बनाने के लिए आप कढ़ाई या पैन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए मैं गैस पर चढ़ाती हूँ कढ़ाई और कढ़ाई में ऐड कर दूंगी एक छोटा चम्मच तेल। आप छोटे से पैन में भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। जैसे ही कढ़ाई थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, दो करछी बैटर ऐड कर देंगे और बैटर को इस तरीके से अच्छे तरीके से हम फैला देंगे चारों तरफ। लेकिन आप इसे ज़्यादा पतला ना करें और ज़्यादा मोटा भी ना रखें। मीडियम थिक आप इस नाश्ते को इस तरीके से फैलाएं। इस नाश्ते को बनाते समय गैस का फ्लेम भी आप मीडियम रखिएगा क्योंकि इसे पकने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है। एक नाश्ते को बनाने में कम से कम आपको तीन से चार मिनट का समय लग जाता है, तो आप इसे आराम आराम से बनाएं। और देखिए जैसे ही नाश्ता एक साइड से थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाएगा तो हम इसके साइड को चेंज कर देंगे। आप साइड से देख पा रहे होंगे नाश्ता अच्छे तरीके से क्रिस्पी हो गया है, तो बस इसके साइड को हम इस तरीके से उठाते हुए चेंज कर देंगे और दूसरी साइड से भी इस नाश्ते को हम अच्छे तरीके से पकाएंगे। इस नाश्ते को पकाते समय आप इसे ढक करके बिल्कुल भी ना पकाएं, नहीं तो इस तरीके से नाश्ता जो है ना क्रिस्पी नहीं बन करके तैयार होता है। मैं इस नाश्ते को बनाते हुए बेकिंग पाउडर या फिर बेकिंग सोडा का इस्तेमाल नहीं की हूँ। आप चाहें तो बेकिंग सोडा या इनो का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन नाश्ता इस तरीके से एकदम फुला फुला बनेगा और नाश्ता क्रिस्पी ऊपर से बनेगा। इस तरीके से बिना बेकिंग सोडा इनो का बनाएंगे तो नाश्ता ऊपर से और अंदर से अच्छे तरीके से क्रिस्पी बन करके तैयार होता है।
और देखिए इसी तरीके से मैं यहाँ सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर ली हूँ। आधा कप मूंग दाल और दो चम्मच चावल से आप करीबन तीन नाश्ते बना सकते हैं, वो भी बड़े साइज़ में। और देखिए मैं यहाँ सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर ली हूँ। इस नाश्ते को मैं सर्व की हूँ टमाटर के बहुत ही तीखी और चटपटी सी चटनी के साथ, जिसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपके पास ये वाली चटनी नहीं है तो टमाटो केचप या हरा धनिया की चटनी के साथ इसे सर्व करें, बहुत ज़्यादा टेस्टी और यम्मी लगता है। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। तो मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मेरी आज की रेसिपी आप लोग को कैसी लगी। अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा।